देखिए गौवर्मेंट के गाइडलाइन्स का पालनीस प्रकार करना है हम लोगों को तो दोस्तों हम लोग जा रहे हैं अभी दूर के गंजपारा की मूर्ती देखने गंजमंडी की अभी रात काफी हो चुकी है नौ बजने को है तो पता नहीं पंडाल खुला होगा के नहीं चलिए चलते हैं एक बार देखते हैं यह हम चौक भी क्रॉस कर चुके हैं देखिए दोस्तों उम्बित करता हूं कि पंडाल खुला हो क्योंकि सासन के गाइडलाइन के अनुसार सहरों में 6-9 के बीच पंडाले खुली रखनी है उसके बाद बंद हो जाती है तो चलिए दे सब्सक्राइब करते हैं तो हम लागा गन्जमंडी पहुंग है और फिसमत अच्छी है कि पंडाल खुला है देखिए गौवर्मेंट के गाइडलाइन्स का पालनीस प्रकार करना है हम लोगों को प्रकार करते हैं तो हम लोगों को देखिए यहां पर शिहासन पर एक गणपती बाद करते हैं तो हम लोगों को बैठे हुए है है हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है तो चली दोस्ता वहम लोगों वापस चलते हैं यहां से ऐसे यहां पर भव्य टाइप का पहले हर साल यहां पर घडपती और दूर्गा रखा जाते था बट कोरोना के चलते यहां पर चोटा सा मुर्ती विराजमान किया गया है और और तो कुछ नहीं दोस्तों हर साल दूर्गा में बहुत सारी जगा मुर्ती विराजमान होती थी और ज्यादा तर रोडु पर ही होती थी लेकिन इस पर किस आशन के गाईद्लाइन के दूसर रोड पर लग्णा तो मुस्किल ही हो गया तो गार कुछ नहीं वीडियो बहुत छोटा था लेकिन जो भी था जैसा था वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक सेर जरूर करेगा और चैनल सब्सक्राइब किजिएगा धन्यवाद दोस्तों